नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ बिहार सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट CASTE SURVEY की। फर्स्ट चरण जनवरी 2023 में पूरा हो गया, जिसमें घरों की गणना हो गई। द्वितीय चरण 15 अप्रैल 2023 से प्रारंभ हुआ, लेकिन कुछ वैसे तत्व जो नहीं चाहते कि सच्चाई सामने आए, जो सदा से विरोधी रहे हैं सामाजिक न्याय के, वो प्रयासरत रहे। जनवरी में भी प्रयासरत थे। संजोग है कि पटना हाई कोर्ट से भी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से भी उस पर कोई रोक वगैरह नहीं लगी बिहार सरकार के काम पर। और जब द्वितीय चरण प्रारंभ हुआ तो जैसे छटपटाहट आ गई वैसे तत्वों में जो नहीं चाहते कि जनता के सामने यह बात आए कि बिहार का CASTE SURVEY अगर स्पष्ट हो गया कि किस वर्ग की, अर्थात S C, S T, E B C, B C और अपर कास्ट की क्या आबादी है और उनकी भागीदारी क्या है, ऐसा होने से उनकी पोल खुल जाती। इसलिए वैसे तत्वों ने प्रयास किया। संजोग की बात है कि शुरू में तो रोक नहीं लग पाई, लेकिन जब बिहार सरकार ने 80% काम पूरा कर लिया तब ऑनरेबल पटना हाई कोर्ट ने इस सर्वे को यह कहते हुए रोक दिया इंटरिम ऑर्डर पे नौ चार मई को कि ये एक तरह का ये सेंसस ही है और सेंसस का अधिकार सिर्फ भारत सरकार को है। एक तरफ इस आदेश में यह भी कहा गया कि अगर विधानमंडल से पारित था तो कानून बनाया जाना चाहिए था, लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा गया कि ये अधिकार जो CASTE CENSUS ही है, CASTE SURVEY, ये भारत सरकार का है, राज्य सरकार नहीं कर सकती। खैर जो भी हो, अगला डेट दिया गया 3 जुलाई। मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता। तीन, चूँकि काफ़ी लंबी अवधि थी, वैकेशन के बाद ये डेट दिया गया, इसलिए बिहार सरकार ने प्रयास किया कि ऑनरेबल हाई कोर्ट से फिर रिलीफ मिले, लेकिन यहाँ से फिर रिलीफ नहीं मिला। मामला फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में गया, बिहार सरकार ने एसएलपी दायर किया, लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी दिनांक 18 मई को सुनवाई करते हुए पटना हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। खैर, जो भी आदेश हुए हैं ऑनरेबल कोर्ट्स के, इस पर कोई टिप्पणी नहीं किया जा सकती। <clears throat> लेकिन यह बात सच है जो पूरा भारतवासी जानता है और खासकर सामाजिक न्याय से जुड़ा वर्ग जो 85% है इस देश का, वो अच्छी तरह से जानता है कि जब हर 1931 में सभी जाति की गणना हुई, तब भी कोई विद्वेष समाज में नहीं फैला था। और 1931 के बाद भी एससी, एसटी की गणना और सभी धर्मों की गणना हर सेंसस में हर दस वर्ष पे होती रही है। इस देश में कभी कोई भूचाल पैदा नहीं हुआ। लेकिन जब बिहार सरकार ने प्रयास किया, एक तो पहले सभी विपक्षी दलों ने प्रयास किया केंद्र में, लोकसभा, राज्यसभा दोनों में उठा ये प्रश्न, चूँकि 2018 में तत्कालीन गृह राज गृह मंत्री माननीय श्री राजनाथ सिंह साहब ने कहा था कि 2021 का सेंसस CASTE CENSUS के साथ होगा, लेकिन भारत सरकार मुकर गई 2022 में। यहाँ तक कहा गया कि अगर <clears throat> चूँकि बिहार वगैरह का मामला आया था कि कोई राज्य सरकार अपने खर्च पर कराना चाहेगी तो करा सकती है। इसी के तहत बिहार सरकार ने सर्वसम्मत निर्णय लेकर इसे कराया, कैबिनेट से पास करके शुरू किया था। अभी उड़ीसा में प्रारंभ भी हो गया है, तीन मई से लेकर सत्ताईस मई के बीच उनका बैकवर्ड का सेंसस पूरा हो जाएगा। इसके पहले राजस्थान, कर्नाटक में भी CASTE CENSUS या SURVEY जो कहिए वो हुआ है। लेकिन बिहार के कारण मैं समझता हूं कि सिर्फ इसलिए कि बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी प्रयासरत हैं विपक्षी एकता के लिए 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए, इसीलिए बिहार का मामला पूरे देश के लिए बहुत ही आशा के साथ आया था। आशा के साथ ये रहेगा, आज न कल भारत सरकार को यह निर्णय तो लेना ही पड़ेगा कि सभी जातियों की गणना की जाएगी, इसे बहुत दिन तक टाला नहीं जा सकता है। <clears throat> UPA सरकार के समय में 2011 में सोशियो इकोनॉमिक SURVEY हुआ था, उसके भी फिगर को सामने नहीं लाया गया, ये कहते हुए कि इसमें बहुत विसंगतियां हैं। विसंगतियों के साथ भी अगर जारी हो जाता तो देश तो जानता ना कि वास्तव में क्या विसंगति है। खैर, अब वो वक्त गुजर चुका है। बिहार सरकार निश्चित तौर पर प्रयास कर रही होगी, विधिवेत्ताओं से राय ले रही होगी कि आखिर इसे कैसे पूरा किया जाए, क्योंकि पूरा किया जाना न केवल बिहार के हित में है वरन पूरे देश के हित में है, ताकि भारत सरकार पर यह दबाव पड़ेगा कि बिना CASTE CENSUS कराए हुए अब कोई उपाय नहीं है। कर्नाटक के चुनाव में जहां पर भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह से हारी है, वहां पर कांग्रेस पार्टी के नेता श्री राहुल गांधी जी ने स्पष्ट कहा कि कांग्रेस पार्टी जातिगत गणना का समर्थन करती है। मैं अनुरोध करता हूं पूरे देश के नॉन बीजेपी रूल्ड स्टेट्स जैसे बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरला, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल से कि अपने अपने यहाँ के विधानसभा से निश्चित तौर पर सर्वसम्मत या बहुमत का प्रस्ताव पारित किया जाए कि जातिगत जनगणना जो अभी 2021 का सेंसस लंबित है उसमें भारत सरकार अवश्य कराए, और अगर वो भारत सरकार नहीं कराती है तो भारत सरकार यह सहमति दे सभी वैसे राज्य सरकारों को कि जो अपने खर्च पर कराना चाहते हैं CASTE SURVEY, वो कराएं। क्योंकि अब इसे बहुत दिन तक टालना न तो ए, सरकार के हित में है न देश के हित में है। इसके साथ ही मैं ये कहना चाहूँगा कि 2024 का लोकसभा चुनाव अब बहुत करीब है और सभी विपक्षी दल प्रयासरत हैं कि भारतीय जनता पार्टी या एनडीए के प्रत्येक कैंडिडेट के विरुद्ध 543 सीट पर विपक्ष की ओर से सिर्फ एक कैंडिडेट है। तो निश्चित तौर पर एक कॉमन ELECTION MANIFESTO भी लोकसभा चुनाव 2024 के लिए बनेगा। तो उस ELECTION MANIFESTO में एक पॉइंट निश्चित तौर पर डाला न जा, डाला जाना चाहिए कि 2021 के ज-, का जो लंबित सेंसस है उसमें सभी जातियों की गणना की जाएगी, तभी इस समस्या का हल हो सकता है। अगर ऐसा हो जाएगा तो भारत सरकार निश्चित तौर पर जो भी आने वाली सरकार होगी वो इसे कराएगी या भारत सरकार सहमति देगी राज्यों को, ताकि बिहार जैसी स्थिति नहीं पैदा हो कि वो मामला जाकर ऑनरेबल हाई कोर्ट में या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जाकर फंस जाए और 80% काम होने के बाद भी काम रुक जाए। देश के सभी आबादी के लिए और विशेषकर 85% सामाजिक न्याय की, अ, भलाई के लिए आवश्यक है, उनकी विकास के लिए, उनके कल्याणकारी कार्यों के लिए, उनके सभी क्षेत्रों में प्रतिनिधित्व के लिए आवश्यक है कि उन जातियों की गणना हो, उनकी भागीदारी की, अ, गणना हो कि उनकी सरकारी नौकरियों में, शिक्षण संस्थाओं में, न्यायपालिका में, अन्य क्षेत्रों में उनकी क्या भागीदारी है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।